ओम शांति। आइए जानते हैं आज की मुरली से आज का राशिफल। आज बाबा ने कहा, शरीर निर्वाह के लिए कर्म तो करना ही है, लेकिन सब कुछ करते भी अगर सारा दिन बाबा को याद रखेंगे तो आपकी कमाई डबल हो जाएगी, अर्थात हद और बेहद दोनों कमाई होती रहेंगी। आज बाबा को अपनी नजरों में समा कर रखेंगे तो माया की नजर से बचे रहेंगे। आज बाबा से मिली सावधानी, बच्चे ट्रेटर कभी भी नहीं बनना, इतना प्यार करने वाले बाबा को कभी फारकती नहीं देना। अगर बाप से बेअदबी की तो माया आपको कच्चा खा लेगी। अब आज का पुरुषार्थ। आज बाबा ने दी विशेष समझानी, बच्चे केवल वरदान सुनकर खुश नहीं हो जाना कि आज बहुत अच्छा वरदान मिला। वरदान को काम में लगाने से वरदान कायम रहते हैं। मनसा वाचा कर्मणा पावन बनना है। आज बुद्धि में एक भी विकारी संकल्प न आए, आंखें जरा भी धोखा न दें। लेकिन वह कब होगा? जब अपने को आत्मा समझ भाई भाई की दृष्टि रखेंगे। फिर बाबा ने खबरदार करते हुए कहा, बच्चे चार्ट जरूर रखो। अगर आपने सर्विस का और याद का चार्ट नहीं रखा तो कल्प कल्पांतर का घाटा पड़ जाएगा। ओम शांति।
वो कहते थे हमेशा तीन बात याद रखो तो आलस्य नहीं आएगा, सुस्ती भाग जाएगी। वो तीन बातें हैं, चढ़ाई, लड़ाई, कमाई। तीन बातें, चढ़ाई, लड़ाई, कमाई। इन तीन में कभी कोई सो नहीं सकता, रेस्ट कर नहीं सकता, रुक नहीं सकता। हमेशा याद रखो कि हम ऊंची चढ़ाई पर जा रहे हैं। इसलिए कल भी हमने बात की थी, रुकने का कोई मार्जिन नहीं है, हम स्लोप पर है। हम तभी रुकेंगे जब हमारी मंजिल आ जाएगी। उससे पहले रुकना मीन्स खाई में गिरना, रिस्क है। रुकना मीन्स पुरुषार्थ रोक देना, रुकना मीन्स मन का एफर्ट और तन का एफर्ट बंद कर देना। दोनों तरह का आलस्य होता है। मन का भी आलस्य है, मन से खाली बैठे वेस्ट सोचते रहेंगे, यहाँ गए थे, ये खाया था वगैरह। उसके बजाय ये सोचे मैं आत्मा हूँ, परम धाम जा रही हूँ, तो आलस्य आता है। नहीं नहीं, योग थोड़ी देर बाद करेंगे। ये मन का आलस्य है। फिर तन का आलस्य भी होता है, उठो भोजन बनाओ, नहीं नहीं आज तो बस ब्रेड ला के खा लेते हैं, नहीं भोजन नहीं बनाना। तन का आलस्य। तो ये आलस्य तब आता है जब हम भूल जाते हैं कि हम बहुत ऊंची मंजिल के राही हैं।
सारा संसार मुझे देख रहा है और मुझे फॉलो करने वाला है। जो कर्म मैं करूंगा मुझे देख करके सारा संसार करेगा। I am on the stage. और जो करूं लोग ताली बजाएं, वंस मोर बोलें, क्योंकि मैं ऊंची मंजिल की ओर जाने वाला राही हूँ। चढ़ाई पर भी हूँ, रोल मॉडल भी हूँ, हीरो एक्टर भी हूँ इस संसार का। मुझे देख करके पूरे संसार ने फॉलो करना है। मैं इसका लॉ मेकर हूँ। जैसा हम करेंगे वो सारे संसार में लॉज बनने वाले हैं। और जो मैं कर रहा हूँ वो सारा पूरे संसार में डिस्प्ले हो रहा है, सब लोग देख रहे हैं। जैसे हम स्टेज पर आ जाएं, कोई यहाँ बैठा झुटके मार रहा हो, ऐसे ऐसे कर रहा हो, उसको बोलो भाई दो मिनट स्टेज पर आओ, नींद उड़ जाएगी सारी। तो चढ़ाई है, नींद उड़ा देती है, सुस्ती भगा देती है। और इस चढ़ाई में ये तीन चार बातें याद रहें कि मैं हीरो पार्टधारी हूँ, मैं रोल मॉडल हूँ, मैं इस संसार के अंदर मेरा सब कुछ डिस्प्ले हो रहा है, जो भी हम कर रहे हैं मैं लॉ मेकर हूँ, जो करूँगा वो सारे लॉज संसार पूरा पाँच हजार साल तक उसको फॉलो करेगा। अगर इस तरह से अंदर अपनी ऊंची चढ़ाई याद है, ये ऊंची बातें है मेरी, तो हमारा आलस्य बहुत जल्दी भाग जाएगा। पर इन्हीं पांचों बातों पर निश्चय बुद्धि चाहिए, नहीं तो हम सोचने लगते हैं मैं रूम में अकेला हूँ, कौन देख रहा है, कितने बजे उठे, चार बजे बाबा को गुड मॉर्निंग तो कर दिया था, अब सो के छह बजे उठे, कौन देखता है। बोलेंगे अमृत वेला किया था, हाँ किया था, चाहे पांच मिनट किया, किया तो है, चाहे झुटका मार के किया, किया तो है। समझ लेते हैं कौन देख रहा है। बहुत सारे कामों में कौन देख रहा है नहीं। ये संसार एक इकोसिस्टम है, इको। जो करेंगे रिसाउंड होगा, जो करेंगे, कितना मर्जी सौ गुफाओं के अंदर छिप करके भी कोई काम कर लिया जाए, हम न बोले, हमारा वाइब्रेशन बोलता है, हमारे फीचर्स बोलते हैं, हमारा ऑरा बोलता है। पांचों तत्वों के अंदर, पूरे संसार की फिल्म के अंदर हमारा हर कर्म रिकॉर्ड हो रहा है। ये शूटिंग पीरियड है, ये भी हम याद रखेंगे तो हमारा आलस्य भाग जाएगा। ये शूटिंग पीरियड है।
ये है हमारी चढ़ाई। दूसरी बात जगदीश भाई जी कहते थे, हमेशा याद रखो मैं लड़ाई के मैदान में हूँ, आलसी हो नहीं सकता, रुक नहीं सकता, थक नहीं सकता, क्योंकि अगर रुक गए तो माया मार डालेगी। माया के साथ लड़ाई है, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। और माया बहुत एक्टिव है, माया बहुत अलर्ट है, माया एक सेकंड भी नहीं सोती है, बहुत जबरदस्त पहरेदार है। बाबा ने एक मुरली में कहा था, ये माया मेरी बेटी है, मेरे को फेवर करती है। जो बच्चे मुझे याद नहीं करते या मेरी श्रीमत पर नहीं चलते उनको थप्पड़ मारती है। जो मेरी याद में रहते हैं उनको कुछ नहीं कहती है। जो मेरी याद में नहीं रहते या मेरी श्रीमत पर कर्म नहीं करते, मैं माया को कहता हूं, जाओ माया इनको नाक कान से पकड़ के खूब फटकाओ। तो माया मेरी आज्ञाकारी बेटी है। तो लड़ाई में सामने खड़ी है ना, तो जीत प्राप्त करके ही छोड़ेंगे माया पर। उससे पहले न थकेंगे, न रुकेंगे, न हटेंगे, लेकिन इस युद्ध के मैदान में अड़े रहेंगे, अड़े रहेंगे, जीत करके ही हटेंगे। तो जीत का संकल्प, जीत के अंदर निश्चय बुद्धि, हम कल्प कल्प के विजयी हैं, हार नहीं सकते, रुक नहीं सकते, थक नहीं सकते। माया हमें मार नहीं सकती, क्योंकि माया तो कागज का शेर है, मरी पड़ी है। ईश्वरीय शक्तियां मायावी शक्तियों से बड़ी है, इसलिए ये माया मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अपनी जीत पर निश्चय होगा तो हम आलसी नहीं होंगे। तीसरी बात, कमाई। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। कौन से ब्राह्मण टाइम वेस्ट करते हैं या पोस्टपोन करते हैं या पुरुषार्थ में ढीले रहते हैं, आलसी होते हैं, जिनको कमाई का अनुभव नहीं है। थोड़ी देर भी याद में बैठते कनेक्शन मिलता ही नहीं है, कनेक्शन मिला ही नहीं, करंट आया ही नहीं, बोर होके उठ जाते हैं। सेवा करते समय भी सेवा का आनंद नहीं लिया, सेवा से दुआएं नहीं कमाई, तो उनको सेवा का भी अट्रैक्शन होता नहीं।
उनको स्थूल धन का अट्रैक्शन हो जाता है। स्थूल धन में अगर रिश्वत भी लेनी पड़े चले जाएंगे, रिश्वत देनी भी पड़े कुछ पैसे के लिए कर लेंगे, झूठ बोलना पड़े ब्राह्मण होकर के, हेरा फेरी ठगी करनी पड़े, छोटी बड़ी चोरी करनी पड़े, समटाइम्स कर लेते हैं। क्यों? उस कमाई की वैल्यू पता है। ये सूक्ष्म कमाई अगर लगातार फील होती रहे, कमा रहे हैं, पा रहे हैं, मिल रहा है, आज शांति आ गई, आज सुख आ गया, आज प्यार बहुत आया, आज बाबा से दोस्त के रूप में बात किया, आज तो मैं स्वर्ग में प्रिंस बन के घूमता रहा, आज तो सूक्ष्म वतन में फरिश्ता बन के घूमता रहा, आज भक्तों को वरदान दिया, आज मैंने दुखियों के दुख दूर किया, आज बहुत बाबा की कशिश फील हो रही है, आज बाबा ऐसे लग रहा है गले लगा रहा, कमाई फील हो रही है। तो जिसको कमाई फील हो रही है वो सो नहीं सकता।